ब्रोट तो यू बाइ टेक्नो स्पार्क 20 सीरीज स्मार्टफोन्स मंच पे मौझूद पंजाब के बेहत लोक्प्रिय मुख्यमंत्री बग्वन्तमान साब मंच पे मौझूद इशुदान भाई, गोपाल भाई, चैतर भाई, कुमेश भाई, राजु सुलंकी भाई और यहां पे आए हुए हमारे पूरे गुजरात से जगे जगे से आए हमारे गुजरात के आम आदमी पार्टी के सभी नेता गन, सभी कारेकरता, सभी अधिकारी गन, सभी मेडिया के साथ ही सबको मेरा नमशकार, सबको मेरा प्रणाम दिसम्बर 2022 में गुजरात का चुना हुआ था गुजराती विधान सभा का सवा साल पहले आज से मुझे आद है जब दो साल पहले हम गुजरात में चुनाव लड़ने के लिए पूरी जोर शोर से आये थे तो सब लोग कहते थे आम आदमी पार्टी का कुछ ने होने वाला यहां तो दो ही पार्टी चलती है एतिहासिक तोर पे इतने सालों से दो ही पार्टी है वस तीसरी पार्टी का यहां कोई स्कोप नहीं है और अचानक ये तीसरी पार्टी आई और पहली बार में 14% वोट गुजरात बीजेपी का गड़ माना जाता है वो कहते हैं न कि शेर की मुँ में हाथ डालके शेर की मांद के अंदर गुसके 14% वोट हम लेके आए थे पाँच एमेले 14% वोट तो ये एक तो गलत फेहमी हम लोगों ने तोड़ी कि गुजरात में दोई पार्टी चलती है गुजरात के अंदर तीसरी पार्टी भी चलती है और एक नई पार्टी को आम आदमी पार्टी को पहली बार चुनाव लड़ रहे थे इतना प्यार इतना प्यार मिला पूरे गुजरात में टाइम कम था इसलिए बहुत जादा प्रचार नहीं कर पाई अपनी बात नहीं रख पाई अच्छे से कोने कोने में नहीं पहुँच पाई संसाधनों की कमी है तो इसलिए 14% वोट और 5 अमेले मुझे लगता है एक बहु पूरे देश भर में आम आदमी पार्टी लगी हुई है और काम कर रही है जनता के लिए काम कर रही है जनता के मुद्धों के लिए आपके बिच्चों की शिक्षा के लिए आपके परिवार के इलाज के लिए आपके सडक के लिए बिजली के लिए पाने के लिए कोई पार् साल में एक धेले भर का काम नहीं किया 156 सीट आने के बारे उसकी थोड़े दिन पहले हमारी पंजब में सरकार आई है पंजब में इतने कामो रहे हैं इतने कामो रहे हैं पंजब के अंदर भी मान साभ गिना रहे था और यह क्या एक से चपन आगे अभी भी दूसरी पार्टियों को तोड़ तोड़ के अपने मिला रहे हैं अभी भी दूसरी पार्टियों के मेले तोड़ तोड़ के ला रहे हैं तो यह काम करने एक ही पार्टी आज देश के अंदर जो देश के लिए काम कर रहे हैं यह भविश्य के लिए जब केंदर केंदर आम आदमी पार्टी सरकार बनाएगी और जब वो दिन आएगा और जब आम आदमी पार्टी का इतिहास लिखा जाएगा और ये देखा जाएगा कि एक छोटा सा नन्ना सा पौधा जो दो हजार बारा में शुरू हुआ था वो बढ़ते बढ़ते पार्टी कब बनी और किस ने बनाई तो गुजरात का नाम सुनेरी अक्षरों में रिखा गुजरात के लोगों ने बनाई गुजरात के लोगों ने राश्टर पार्टी बनाई और गुजरात के लोगों ने आम आदमी पार्टी को राश्टर के ऊपर मांचित्र के ऊपर खड क्या मिला आपको भाजब को 26 की 26 सीट दी इन 26 लोगों ने आपके लिए कोई काम किया एक भी काम किया क्या मिला आप लोगों को इतनी समस्याएं आई आई आपकी इतनी समस्याएं आई पेपर लीक हुए इतने पेपर लीक हुए और फिर पेपर लीक हो रहे हैं एक भी बार ए एक भी सांसद ने, एक भी MP ने संसद में आपकी आवाज उठाई, कितनी बार शराब घोटाले हुए, यहाँ पे शराब की वज़े से कितने लोग मारे गए, एक भी सांसद ने आपकी आवाज कहां थे वो लोग जब आपके यहाँ पे शराब घोटाला हो रहा था और शराब की वज़े से नकली शराब की वज़े से याँ पे लोग मर रहे थे कहां थे आपके 26 के 26 सांसत घर में बैठ के सो रहे थे कहां थे आपके 26 के 26 सांसत जब आपके बच्चों की परिक्षाएं लीक हो रही थी कहां थे आपके 26 सांसत घर में बैठ के सो रहे जब आपके बच्चे बेरोजगार बेरोजगार बिच्चे सड़क के ऊपर रोजगार के लिए धरने करते हैं प्रदिर्शन करते हैं पुलुसन के ऊपर लाठियां चलाती है कहां आपके 26 सांसद कहां रहते हैं घर के अंदर सो रहे होते हैं क्या फाइदा ऐसे 26 सांसदों को चुनने का हमें क्या मि मैं गुजरात के लोगों को यह ही कहने के आया हूँ आप 26 उनके देते हो इस बार एक बार दो मेरे दे के देख लो अभी तक भाजपा का माल ट्राई करके देख लिया इस बार मेरा माल ट्राई करके देख लो मेरे दो जिता के देख लो मैं आपको बता रहा हूँ जैसे अभी मान साब कह रहे थे एक दिन नी बीतेगा जब लोकसुबा के अंदर गुजरात की आवाज नहीं उठाई जाएगी आपके मुद्दे उठाई जाएंगे फिर खबरदार अगर गुजरात के अंदर शराब की शराब दुबारा अगर बनी खबरदार अगर आपके बच्चे के पेपर लिख हुए तो अगर आपके बच्चों के गुजरात में पेपर लिखोंगे पूरे देश के अंदर आपकी आवाज गुजेगे पूरे देश पुपला चलेगा अगर आपे दुबारा नकली शराब प्रिज दुबारा अगर तूटेगा पूरे देश के अंदर उसके गूंज उठेगे फिर ये चैन के निंदनी सो पाएंगे एक बार आप हमें ट्राइक करके देख लो अभी मैं देख रहा था अभी सियार पाटल साब कोई कहीं किसी गाउं में कोई भारत्य जंता पार्टी क कोई कार्याले का उद्धगाटन करने गए थे कहां कि यहीं वड bạn अमें कि है हां कि खटंबागाउं में भारत्य जंता पार्टी का ओफिस का उद्धगाटन करने गए थे और सरपंच ने बोला कि साब हमारे यहां पे स्कूल नहीं है पूरे देश के अंदर इनके फाइव स्टार दफतर बन रहे है भारते जंता पार्टी के स्कूल नहीं बन रहे है पूरे देश के अंदर दिल्ली में स्कूल बन रहे है आम आदमी पार्टी का दफ्तर नहीं है दिल्ले के अंदर तीस साल गुजरात में राज करने के बाद अगर वहां पे अगर जनता से एक आदमी अगर खड़ा होके कहें कि साब आपका दफ्तर बन रहा है तो बहुत अच्छे बात है एक स्कूल भी बनवा दीजिए तो शरम से डूब मरने के बात है इन्होंने किया क्या तीस साल के मतलब महले महले के अंदर स्कूल बनवा दिया यह लोग नहीं कर सकते अगा बेल्ब मेरी नजरों में बहुत बड़े हीरो है और मुझे बेहत गर्व है कि चैतर भाई हमारी पार्टी में है आज के दौर में ऐसे बहुत कम लोग मिलते हैं जो दूसरों के लिए जेल जाते हैं दूसरों के लिए सब कुछ कुर्बान कर देते हैं इनको गिरफतार किया गया क्यों गिरफतार किया गया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाले इनके इलाके के अंदर गरीब किसानों की जमीने चीन रहे थे यही था ना जमीने चीन रहे थे इन्होंने बीच में पढ़के उनको forest department वालों को रोका, किसानों को उनकी जमीने वापस दिलवाई और यही case करके इनको गिरफटार करके जेल में डाल दिया गया हद तो तब हो गई बीजेपी वाले इतने गिर गए अरे तुम्हारी लड़ाई तो चेतर से है चेतर को ने उनकी wife को भी पकढ़के जेल के अंदे डाल दिया इतना गंदा और को न होता इतना गंदा, अरे तुम्हारी लड़ाई उन्से, उनकी wife को छोड़ो तो बक्स से कम बक्ष दो परिवार को तो बक्ष दो कम से इतने गंदे लोग ہے उनका मकसद क्या था उनका मकसद था चैतर को तोड़ना उसके पहले भी साल भर से चैतर के चक्कर लगा रहे थे बहुत दिनों से चैतर तू आजा हमारी पार्टी में तू आजा वो यही करते हैं इतने करोड रुपे ले ले तू आजा हमारी पार्टी में आमारी पार्टी मे जेल में इतनी बार बीजेपी वाले मिलने के लिए गई आ जा कब तक जेल में रहेगा ये करेगा हम दोनों मिलने गए थे मैं और भगवंतमान दिल्ली से आये थे हम दोनों मिलने के लिए गए थे चेतर भाई से और उनके वाइफ से जेल के अंदर चेतर नहीं टूटा उनकी वाइफ से हम जेल में मिले तो उनकी वाइफ के चेहरे पे भी मुसकान थी हमें लगा वो नाराज होंगी हम से गुसा होंगी हम दोनों आए हैं कि क्या कर रहे हो आप लोग हमारा तो परिवार बरबाद हो गया यह नहीं वो भी मुसकरा रही थी और मुसकरा के उनों ने का चि उनको भारी भोमत से जिता के एतिहासिक भोमत से जिता के बेजेंगे उनोंने मैं सुन रहा था भी बोला पचासःजार पचासःजार नहीं सीजुह से गीमाएगा से जीत हुनी चाहिए चेथर भाई कि मैं ये भी कहना जाता हूँ वहाँ पर इनके खिलाफ बीजेपी ने मनसुक भाई को दुबारा टिकेट दिया है। मनसुक भाई अब बिचारे वुजुर्ग हो गए हैं। रिटायर उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया था मुझे पता चला। बिचेपी से उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया था। मनसुक भाई को तो 30 साल हो गए 30 साल से बहुत होते हैं 30 साल। अब नया आदमी ट्राइ करो ना उसको छोड़ो अब नया आदमी ट्राइ करो तो मैं भृआध की जनता से यही अपील करता हूं ना पूरे भरूच के अंदर गरीब इलाका है आदिवासी लोग हैं और इन लोगों को आदिवासी हों से नफरत है बीजे पीवा लोगों हेमन सोरेन की साथ बताओ क्या किया मैंने पूरा केस टड़ी किया हेमन सोरेन बिलकुल निर्दोश है क्यों उसको पकड़ के डाला अदिवासी मुख्यमंत्री है पूरे देश के अंदर उसको पकड़के उन्होंने जेल में डाल दूए तो नफरत करती है भारते चंता पाटी आदिवासीं से अज पूरे आदिवासी क्षेतर जितना भी है गुजरात के अंदर उसको सबसे पिछड़ा क्षेतर बीजे पी सबस्क्राइब लोने रख तीस साल में बाकी जगर थोड़ा बहुतन क्यों हों क्यों लेकिन गुजरात के अदिवासी क्षेतर के अंदर कोई स्कूल नी बना एक बनाए कोई रास्ते नी बनाए कुछ नहीं केवल जतना पैसा अदिवासीं का आताए वो सारा पैसा कहा जात से हमारे उमीदवार उमेश भाई मुझे नहीं पता है कि विधान सबाद चनाव के कुछ महीने पहले उमेश भाई के उपर बीजेपी वालों ने जान लेवा हमला किया था वह तस्वीरे अगर आप देखेंगे तो आप भी डर जाएंगे अस्पताल की इनके तस्वीरे इतना मारा था रौड से मारा था उनको इनके पैर तूट गए थे एक बार तो लगा था कि बचेंगे के नहीं बचेंगे लेकिन वह वहां से निकल के आयें और किसलिए वो भी कह रहे थे कि तू आमादमी पाटी छोड़के आजा आमादमी पाटी मुझे कई बार मेरे पूरी वो होती है शरीर के अंदर जब मैं सोचता हूं कि चैतर जैसे उमेश भाई जैसे कारेकरता हमारी पाटी के अंदर हैं कि अपनी जान की बाजी लगाते हुए पाटी नहीं छोड़ रहे हैं लेकिन हमारे साथ कोली समाज से आते हैं और मैं उमीद करता हूं कि इस बार भावनगर की जनता भी इनको भारी भावमत से जिता के भेजेगी तो ये दो सीट आज मैं मांगने के लिए आया हूं गुजरात के लोगों से और मैं पिछले साल पंजाब के अंदर जलंदर की सीट खाली होई MP की सांसद की हम जलंदर गए मैं और मान साब और हमने का एक साल के बाद लोकसभा चुनाव है ये सीट हमें दे दो एक साल में हम इतना काम कर देंगे कि अगली साल आपके पास आएंगे अगर काम पसंद आए तो वोट देना अब इतना बढ़िया माहौल है पूरे पंजाब में देखना तेरा की तेरा सीटेंगे जीतेंगे आज यही मैं गुजरात में कहके जा रहा हूं आपने हमारे चार मेले दिये मैं चारों से बात करता रहता हूं एक मेले दोखा दे के चला गया पांच मेले थे मैं चारों से बात करता हूं इतना अच्छा काम कर रहे हैं चारों आप ये दो MP हमारे जिता दीजिए ये इतना शानदार काम करेंगे एक तरफ आपकी आवाज उठाएंगे लोकसभा के अंदर और दूसरी तरफ आपके अलाके का विकास करेंगे स्कूल बनवाएंगे, अस्पताल बनवाएंगे सड़के बनवाएंगे आपके इलाके का विकास करें अगर इन दोनों का काम पसंद नहीं आए दो हजार सप्ताइस के विदान सबाचनाओं में मैं वोट मांगने के लिए नहीं आऊंगा यह बीजेपी वाले पूरी देश में घुम घुम के कह रहे हैं हमारी तो 370 आ रही है हमारी तो 370 आ रही है हमें नहीं चाहिए तुम अपना घर बैठो तुमें वोट देना है दो नहीं देना है बत दो हमें नहीं चाहिए तुम लोगों का वोट तो ऐसे लोगों को वोट दे से क्या फाइदा जो कह रहे हैं हमें उनका वोट नहीं चाहिए वो पता नहीं कहां से ला रहे हैं 370 कह रहे हैं 370 लाने दो उनको मेर को वोट चाहिए आपके मैं आपके सामने जोली पहला के आपके वोट मांगने के लिए दिल्ली से आया हूं मेर को भी चाहिए चैतर भाई क हमें आपके वोट चाहिए हम आपको अपना भगवान मानते हैं हम आपको अपना मालिक मानते हैं हम सेवक हैं आपके हमें गुजरात के जनता के वोट चाहिए तो आप हमें वोट दो जिसको वोट चाहिए जो वोट मांग रहा है उसको वोट दो जिसको वोट नहीं चाहिए व और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि गुजरात के लोग आम आदमी पार्टी को एक बार आप दो MP जिदा दीजिए, दो हजार सताइस के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगे गुजरात के अंदर और फिर कोई उसको हिलाने पाएगा, बहुत बहुत आभार. प्राइब अंदर आम आपकोई पार्टी की सरकार बनेगे खार्टी की सरका आपकोई प कलिछ के तो हमाँड़ाएब पाहँ़।